दोस्तों ये बालू अपने मजे में यहाँ पर खेल रहा होता है तबी एक शेड़नी की नजर इसके उपर पढ़ जाती है और वो इस बालू को खाने के लिए इसके उपर हमला कर देती है जिसके बाद ये बालू भी अपनी जान बचाने के लिए तेजी से भागने लगता है और भागते भागते ये एक गिरे हुए पेड़ पे चड़ जाता है इसका पीचा करते हुए ये शेर्णी भी यहाँ आ जाती और तभी पेड़ की टेहनी तूटने की वज़े से ये छोटा बालू इस पानी में गिर जाता है और फिर ये भालू इस टेनी के सहारे तेरते हुए इस नदी के किनारे पे पहुच जाता है लेकिन तभी ये शेर्णी भी इसका पीचा करते हुए यहाँ पहुच जाती जिसके बाद ये भालू तुरंत वहाँ से पलटकर नदी के दूसरे किनारे पे आ जाता है और तबी एक खुकार शेनी भी वहाँ पर पहुच जाती। और इस भालू पे हमला करने लगती। जिससे इस भालू को बहुत खुल निकलने लगता है। लेकिन तभी होता है कुछ ऐसा, जिससे ये शेनी डरके माँ से भाग जाती। दोस्तों मा के लिए एक प्यारा सा कमेंट जरूर से करना